नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार फाल्गुन माह वर्ष का आखिरी और चैत्र माह नए साल का पहला माह माना गया है। चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से नया विक्रम संवत आरंभ होता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार ब्रह्मा जी ने चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से ही सृष्टि की रचना आरंभ की। साथ ही इस दिन भगवान विष्णु ने दशावतार के रूप में पहला मत्स्य अवतार लेकर पृथ्वी को प्रलय से बचाया था। चैत्र माह के पहले दिन ही भगवान राम का राज्याभिषेक हुआ था। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2025 में चैत्र माह कब है, कब शुरू और कब समाप्त होगा, अमावस्या कब है, पूर्णिमा कब है और माह के नियम क्या हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी व्रत एवं त्योहारों की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। चैत्र माह में सूर्यदेव, भगवान राम और माँ दुर्गा की पूजा उपासना करना बेहद शुभ माना गया है। चैत्र माह में गाय और पेड़ पौधों की सेवा करनी चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। चैत्र माह का पहला दिन बेहद शुभ होता है। इस दिन किसी नए काम की शुरुआत करना बेहद अच्छा माना जाता है। चैत्र माह में दूध एवं गुड़ का सेवन नहीं करना चाहिए। इस माह में आप दही का सेवन कर सकते हैं। साथ ही चैत्र माह में नमक के सेवन से भी परहेज करना चाहिए। आप नमक की जगह सेंधा नमक का प्रयोग कर सकते हैं। साल 2025 में चैत्र माह का आरंभ होगा 15 मार्च 2025 दिन शनिवार को और समाप्ति होगी 12 अप्रैल 2025 दिन शनिवार को। चैत्र अमावस्या है 29 मार्च 2025 दिन शनिवार को और चैत्र पूर्णिमा है 12 अप्रैल 2025 दिन शनिवार को। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।